दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मटका बॉलीवुड यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके बॉलीवुड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले।
दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको अभिनेता रितिक रोशन की 19 अप्रैल 2002 में रिलीज हुई फिल्म आप मुझे अच्छे लगने लगे और आफताब शिवदासानी की 22 मार्च 2002 में रिलीज हुई फिल्म क्या यही प्यार है के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या यही प्यार है फिल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम क्या यही प्यार है फिल्म की बात करें तो ये फिल्म 2002 में रिलीज हुई थी और ये एक इंडियन हिंदी ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी। इस फिल्म को मुरली मोहाना ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में आफताब शिवदासानी, अमिषा पटेल और आशीष विद्यार्थी थे। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो तेरह करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तकरीबन सात करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और क्या यही प्यार है फिल्म को बनाने में तकरीबन छह करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं आप मुझे अच्छे लगने लगे फिल्म के बारे में। दोस्तों अगर हम आप मुझे अच्छे लगने लगे फिल्म की बात करें तो ये फिल्म भी 2002 में रिलीज हुई थी और ये एक एक्शन ड्रामा रोमांस से भरपूर फिल्म थी। इस फिल्म को विक्रम भट्ट ने डायरेक्ट किया था। इस फिल्म में रितिक रोशन और अमिषा पटेल थे। अगर हम इस फिल्म के total world wide box office collection की बात करें तो 21 करोड़ रुपए था। इस फिल्म ने इंडिया में तकरीबन 9 करोड़ रुपए का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और आप मुझे अच्छे लगने लगे फिल्म को बनाने में तकरीबन 10 करोड़ रुपए खर्च हुए थे और ये भी एक फ्लॉप फिल्म साबित हुई थी। तो दोस्तों आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म ज़्यादा पसंद आई थी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.